शुरू करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप इन बातों पर अच्छे से ध्यान दें। पहली बात, ना ही ये कोई प्रवचन है, ना ही कोई लेक्चर, ना कोई मनोरंजन, ना ही मैं आपसे कहता हूँ कि मेरी बातें मान लो। आपको खुद ही अपने भीतर इसे समझना होगा, महसूस करना होगा। मैं यहाँ कोई philosophy झाड़ने नहीं आया हूँ, ना ही मैं आपका गुरु हूँ, ना ही आप मेरे शिष्य हैं। मैं आपका एक दोस्त हूँ, एक इंसान हूँ, और इतना काफ़ी है। हम दोनों साथ-साथ जीवन में हमें क्या समस्याएं हैं उन्हें ढूंढने की और सुलझाने की कोशिश करेंगे। हम आसानी से किसी धोखे में फंस जाते हैं, किसी का कुछ सुन के उसका अनुसरण कर लेते हैं, बिना उसकी जांच पड़ताल किए, बिना सोचे समझे हम किसी की भी बात पर विश्वास कर लेते हैं, और यही हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी है। मैं नहीं चाहता कि आप मेरी बातें मान लो, उन पर विश्वास कर लो। मुझे और आपको साथ-साथ चलना होगा और खुद से तलाशना होगा कि सत्य क्या है। हमने कई चीज़ों को केवल शब्द ही समझ लिया है, जैसे दया, क्षमा, प्रेम। हमें केवल यह शब्द मालूम है, सच में प्रेम क्या है हम नहीं जानते। तो जब मैं शब्दों का इस्तेमाल करूँगा तो जो अर्थ आपको पता है उसे भूल जाइए और मैं किस संबंध में किसी खास शब्द का उपयोग कर रहा हूँ उसके पीछे के पूर्ण अर्थ को समझने की कोशिश आपको करनी है। आपने अब तक जो जो सुना है, ज्ञान पाया है, उसे भूल जाइए। वह अतीत का ज्ञान यह आपके कुछ काम नहीं आने वाला। उल्टा आपका अतीत का ज्ञान इसमें बाधा है।
तो इन बातों पर आपको खास ध्यान देना है। इन बातों को साफ-साफ अपने दिमाग में डाल दीजिए। मैं नहीं चाहता मैं किसी का गुरु बन जाऊं या मेरा कोई शिष्य हो। हम दोनों बस इंसान हैं, अच्छे दोस्त हैं और इतना काफ़ी है। बोलने वाला यानी कि मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, इसलिए आपको भी मेरे साथ जो मैं कह रहा हूँ उस पर अपनी नज़र बनाई रखनी, इन बातों को समझना ज़रूरी है। इन्हें समझे बिना हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमारी छोटी बड़ी बहुत समस्याएं हैं जिनसे हम छूट नहीं पाते, जिनके कारण हम दुखी हो जाते हैं, खुश नहीं रह पाते और कुछ समस्याएं जीवन भर भी हमारा पीछा नहीं छोड़ती। और जैसे जैसे यह समाज बढ़ते जा रहा है, समस्याएं भी बढ़ते जा रही है और बड़ा कन्फ्यूजन है कि कैसे इन समस्याओं को सुलझाया जाए और क्या यह संभव है कि जीवन में एक भी समस्या ना हो। एक इंसान होने के नाते आप पर भी जिम्मेदारी बनती है कि पता करें कि पचास हज़ार सालों से या उससे भी ज़्यादा समय से हम वैसे ही हैं जैसे थे। पचास हज़ार सालों की क्रमागत उन्नति होने के बावजूद हम ऐसे ही कैसे रह गए। इंसान का प्राचीन दिमाग से लेकर इतना उन्नत दिमाग अभी इंसान के पास है, फिर भी आज भी समस्याएं हैं। समस्याएं ज़्यादा बढ़ गई है, हमारी हालत उल्टी बिगड़ती ही जा रही है। हमने तो बहुत ज्ञान इकट्ठा कर लिया, पहले से ज़्यादा अनुभवी हम आज है। हमने इतनी सारी चीज़ों में विकास कर लिया, फिर हमारी तकलीफ़ें, हमारी समस्याएं कम क्यों नहीं हुई? क्यों आज भी हम में विभाजन है, धर्मों के नाम पर, देशों के नाम पर? क्यों हम में विरोध है? हम सत्ता पाने के लिए, प्रतिष्ठा पाने के लिए, हमारे स्वार्थ पूरे करने के लिए आज भी एक दूसरों की जान लेते हैं। आज भी हम युद्ध करते हैं, अमानवीय कार्य करते हैं। आखिर क्यों?
दुनिया में बहुत एक्सपर्ट्स हैं जो आपको सिखाते हैं कि चेहरा कैसे सजाते हैं, आपको मेकअप करना सिखाते हैं, कुछ आपको पढ़ना लिखना सिखाते हैं, कोई आपको बच्चे कैसे पैदा करना वो सिखाता है, कोई आपको सेक्स कैसे करना वो सिखाता है। आज की दुनिया में हर काम के लिए एक्सपर्ट्स हैं, विशेषज्ञ है जो आपको हर बात सिखाते हैं और राजनेता है जो आपको बताते हैं कि आपको करना क्या है। जब कोई बच्चा पैदा होता है तो बचपन से ही उसे सिखाया जाता है कि उसे क्या करना है और वह अगर आपके हिसाब से नहीं रहता तो उसे दंडित भी किया जाता है। फिर वह स्कूल में जाता है, वहाँ भी उसे सिखाया जाता है, ट्रेन किया जाता है। और फिर धर्मगुरु जो आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। दुनिया में कई किताबें हैं, धर्म ग्रंथ है जो खुद पढ़कर आप सीखते हैं, लोगों को देखकर, इस समाज को देखकर आप सीखते रहते हैं। जीवन की हर चीज़ आप दूसरे से सीखते हैं, आप दूसरों से सीखना पसंद करते हैं, आपको दूसरों से सीखने की आदत पड़ी है और ऐसे ही आप निर्मित होते हो। यह सारा अतीत का ज्ञान और जो अभी भी इस क्षण आप ज्ञान एकत्रित कर रहे हो, यह ज्ञान ही आपको संस्कारित करता है, आपकी कंडीशनिंग करता है। और सारा ज्ञान दूसरों से पाने के कारण, बाहर से पाने के कारण हम हमारी खुद की समझ जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसे खो देते हैं। बचपन से ही दूसरों पर निर्भर रहने की हमें आदत पड़ी है, इसी कारण हम खुद खुद की समस्याओं को सुलझाने में असमर्थ है। हमें कोई गुरु चाहिए जो हमें ज़िंदगी के बारे में बताए, सिखाए।
इसी कारण हमें खुद तलाश करने में, खुद से मेहनत लेके समझने में आलस्य आता है और यही सबसे बड़ी समस्या बन जाती है। हमेशा दूसरों से सीखने की आदत के कारण आप अपनी क्षमता भी खो देते हो और सत्य से, जीवन की वास्तविकता से दूर दूर होते जाते हो और जीवन को साफ-साफ नहीं देख पाते, नहीं समझ पाते। आपको यह बातें पता है, शायद आप सोचते होंगे कि बोलने वाला बढ़ा चढ़ा कर इसे बोल रहा है, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता। जब मैं किसी नए देश में जाता हूँ तो मैं उस देश के न्यूज़पेपर में, टीवी में और हर तरफ यह देखता हूँ कि क्या चल रहा है। मैं राजनेताओं से मिलता हूँ, धार्मिक गुरुओं से मिलता हूँ, तो यह स्थिति साफ-साफ मुझे दिखाई पड़ती है। और मैंने देखा है कि अमेरिका में, इस देश में लोग कामयाबी और मज़े के पीछे भागे जा रहे हैं। आप लोग पैसों के पीछे भागते हो, कामयाबी के पीछे, मज़े के पीछे भागते हो। और मैं देख रहा हूँ कि बाकी देशों के लिए अमेरिका प्रभावशाली बन रहा है। भारत से लेकर यूरोप सभी आपसे प्रभावित हो रहे हैं। सबको यहाँ आना है। तो फिर से मैं आपको याद दिला दूँ कि मैं कोई धर्म गुरु नहीं हूँ और ना ही आपको मेरा कहना मानना है। आपको खुद सच्चाई को देखना है और खुद समझना है। बोलने वाला और सुनने वाले दोनों दोस्त हैं और साथ-साथ इस सफ़र में आगे बढ़ रहे हैं। क्या आपने सोचा है कि दुनिया में हिंसा क्यों है? क्यों लोग एक दूसरों की जान ले रहे हैं? क्यों धरती पर युद्ध होते हैं? क्यों सभी देशों के पास बड़े-बड़े हथियार हैं? छोटे से छोटा देश भी बड़े-बड़े आधुनिक हथियार बना रहा है। हर देश एक दूसरे को मारने को तैयार ही बैठा है।
पचास हजार सालों से या उससे भी ज़्यादा समय से हम यहाँ जीते आ रहे हैं। समय के साथ तो हम ज़्यादा समझदार, ज़्यादा ज्ञानी, ज़्यादा अनुभवी होने चाहिए थे, लेकिन हम तो अभी भी झगड़ रहे हैं, जानवरों की तरह रह रहे हैं। धर्मों धर्मों के विभाजन, देशों देशों के विभाजन, हमने इंसान इंसान में ही विभाजन कर दिया है। एक इंसान को दूसरे इंसान से अलग कर दिया है। तो हम ऐसे क्यों हो गए हैं? मैं सिर्फ इस देश की बात नहीं कर रहा, सारी दुनिया का यही हाल है। अफ्रीका जैसा गरीब देश भी और अमेरिका जैसा जिसे हम विकसित देश कहते हैं, सभी देशों के लोगों का हाल ऐसा ही है। अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा है, सुविधाएं हैं और आप संतुष्ट हैं, तो आपने इस पर शायद गौर नहीं किया होगा, लेकिन जब कोई सब होने के बावजूद असंतुष्ट होता है, नाराज़ होता है, सब सुख सुविधा होना और संतुष्ट होना, इसमें के अंतर को ठीक ठीक समझना ज़रूरी है। जब कोई असंतुष्ट होता है तब वह विद्रोह करता है। विद्रोह करना सिर्फ एक प्रतिक्रिया है और हम सब प्रतिक्रियाओं से भरे पड़े हैं, इसलिए हम कभी भी इसके आगे नहीं बढ़ पाते। हमें चीज़ों को जैसी वो है वैसे ही देखना होगा। धरती के गरीब लोग जो भूख से मर रहे हैं, जिनको खाना भी नसीब नहीं होता, जो भूखे पेट जीते हैं, और वो लोग जिनके पास बहुत संपत्ति है, पैसा ही पैसा है, वो चंद पूंजीपति जो पैसा और पद के कारण, पावर के कारण अति शक्तिशाली बन गए हैं, चाहे लोकशाही हो या कम्युनिस्ट। तो इन सारी चीज़ों को हमें पूरी तरह देखना होगा। हमें, मुझे और आपको एक दूसरों का विरोध नहीं करना है, ना ही हमें दूसरा जो कह रहा है उसे मान लेना है।
हम दो दोस्त की तरह है। इस पूरे मामले की जांच हमें दोस्त बनकर करना है। हमें दोस्त की तरह साथ मिलकर सच्चाई की तलाश करनी है। नहीं तो बस मैं बोले जा रहा हूँ और आप मेरी बातें मानते जा रहे हैं या इन बातों को याद करके रख रहे हैं, लिख कर रख रहे हैं। नहीं, आपको मैं जिस विषय पर बात कर रहा हूँ उस विषय को देखना है। देखना बहुत कठिन चीज़ है। बिना किसी दिशा के, बिना किसी चाह के, बिना कुछ पाने के लालच के, बिना शब्दों में फंसे हम देखते हैं कि दुनिया में गरीबी है, तनाव है, अहिंसा है, धोखेबाजी है, मारकाट है। इस देश को, अमेरिका को, जिसे विकसित देश माना जाता है, इस देश में भी यही हाल है। युद्ध चलते रहते हैं। हमने देखा है कि कैसे धर्मों के द्वारा हमने खुद को बांट लिया है। इंसान इंसान में देशों के द्वारा अपनी अलग-अलग पहचान बनाकर हमने विभाजन लाया है। हम सब की अपनी अपनी विचारधारा है। कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, हिंदू, बौद्ध, जैन, मुस्लिम इत्यादि। 2000 सालों से क्रिश्चियन लोगों का प्रचार, 1500-1600 सालों से मुस्लिम लोगों का प्रचार, 2-3 हज़ार या उससे ज़्यादा हिंदू और बौद्धों का प्रचार इत्यादि इत्यादि। हमने इंसान की स्वतंत्रता उससे छीन ली है। हमने उसे कठपुतली बना के रख दिया है। हम अपनी अपनी विचारधाराओं के कारण विभाजित हो गए हैं। हमने धर्मों के कारण अहिंसा की, देशों के कारण अहिंसा की, लाखों निर्दोष लोगों की जान ले ली और अभी भी यह जारी है, चल रहा है। आपको यह बातें अपने अपने धर्म की पहचान, अपनी अपनी विचारधारा हटा के देखना होगा। एक साधारण इंसान की तरह इसे देखना होगा, तब शायद आपको यह दर्द महसूस होगा, दिखाई देगा।
क्या हमने अलग-अलग धर्मों के कारण इंसान को गुलाम नहीं बनाया? क्या धर्म बनाने से हालात सुधर गए या फिर ज़्यादा बिगड़ गए? आप ज़रा देखिए कि हमने इंसानों का, खुद का और इस पृथ्वी का, इस सृष्टि का क्या हाल बना के रखा है। यहाँ हर किसी को गुरु बनना है, ज्ञानी बनना है, हर किसी को पावर चाहिए, पैसा चाहिए, हर किसी को नेता बनना है, प्रतिष्ठा चाहिए। आज के समाज में वैयक्तिकता को बहुत महत्व मिलता है, यानी कि हर व्यक्ति अपने आप को ही सब कुछ समझ बैठा है। वह अपने खुद के सपने बनाता है, फिर उन्हें पूरा करता है और इस तरह वह अपना पूरा जीवन खुद के इच्छाओं की पूर्ति करने में बिता देता है। और यहाँ सभी को कामयाब होना है। हर इंसान पैसा कमाना चाहता है, कामयाब होना चाहता है, अपने खुद के अपने अपने सपने पूरे करना चाहता है। इसलिए हम चारों तरफ प्रतिस्पर्धा देख रहे हैं, झगड़े, धोखेबाजी, अहिंसा इत्यादि। और जैसा मैंने कहा कि धर्मों ने इंसान को कठपुतली बना के रखा है, धर्मों ने इंसान को गुलाम बना के रखा है। अगर आप इस पर गौर करेंगे तो पाएंगे कि धर्मों ने इंसान को बेजान बना दिया है, उसे लगभग मार ही डाला है, क्योंकि हजारों सालों से यह पृथ्वी पर चलता आ रहा है। मैं किसी धर्म के खिलाफ नहीं हूँ, ना ही मैं आपसे कहता हूँ कि आप मेरी बात मान लो। मैं आपसे एक दोस्त की तरह इसे देखने को आपसे कह रहा हूँ। क्या आपको यह वास्तविक नहीं लगता? तो यह बाहर का जगत है जिसमें हम पैदा हुए हैं, जिसमें हम रहते हैं। तो साधारणतः कोई भी यह सवाल पूछेगा कि यह समाज, यह बाहर का जगत किसने बनाया या कैसे यह स्थिति बन गई। यह तो साफ है कि कोई परमात्मा का हाथ इसमें नहीं है। यह ऐसा समाज हम लोगों द्वारा ही निर्मित हुआ है।
हम में से हर एक ने मिलकर यह समाज निर्मित किया है। ऐसी स्थिति हमने खुद ने ही खुद की बनाई है और हम में से हर एक को मिलाकर यह समाज बनता है। हमारी हर एक की इच्छाएं हैं, सबको बड़ा कुछ बनना है, सबको मज़े करना है। हम सब हिंसक भी होते हैं, हमें डर भी लगता है। जब हर किसी को डर लगता है तो यह कह सकते हैं कि यह समाज डरपोक है, क्योंकि हम ही से समाज बनता है। हम सबको, हम में से हर एक को सुरक्षा चाहिए। इसका मतलब इस समाज को सुरक्षा चाहिए। देश के नाम पर, धर्म के नाम पर या किसी संस्था या ग्रुप के नाम पर हम सुरक्षा ढूंढते हैं। और क्या चालीस हज़ार पचास हज़ार सालों के विकास का नतीजा यही है? अगर इंसान चालीस हज़ार सालों से ऐसे ही जी रहा है तो आने वाले चालीस हज़ार साल भी ऐसे ही बीत जाएंगे। तो क्या इंसान हमेशा ऐसे ही रहेगा? सालों से इंसान ऐसे ही जीता आया है और आज भी दुनिया में गंभीर समस्याएं मौजूद है। समस्याएं और भी गंभीर हो गई है, और भी बड़ी हो गई है। तो क्या इंसान में बदलाव लाना संभव है या नहीं? चालीस हज़ार सालों से वह बदला नहीं। प्रतिस्पर्धा बढ़ते जा रही है, पैसों की लालच, पावर, प्रतिष्ठा की दौड़ बढ़ती जा रही है, अहिंसा बढ़ती जा रही है, युद्ध इत्यादि जारी ही है। तो हम दोनों दोस्त अभी इस शांत सवेरे में इस बारे में चर्चा कर रहे हैं और बहुत गंभीरता के साथ इसे देख रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। हमें देखना होगा कि क्या इंसान का बर्ताव बदल सकता है। क्या यह संभव है कि इंसान जो दुखी है, भीतर से और बाहर से टूटा है, निराश है, कंफ्यूज है, उलझा हुआ है, भटका हुआ है, क्या उसे पूरे जड़ से, भीतर से और बाहर से बदला जा सकता है?
इंसान जिसकी इच्छाएं हैं, सपने हैं, क्या इस इंसान को जो केवल खुद के बारे में सोचता है, जिसके लिए सारी बातें वैयक्तिक है, क्या इस इंसान को दुख दिए बिना, दंड दिए बिना, गुलाम बनाए बिना, सज़ा दिए बिना, लालच दिए बिना क्या हम इसे बदल सकते हैं? इतिहास में यह बड़ी समस्या रही है कि आपके गुरुओं ने आपको लालच देकर या भय दिखाकर आपको बदलने की कोशिश की है। बहुत ही कम गुरु रहे हैं जिन्होंने यह सही तरीके से करने की कोशिश की। तो क्या हम इसे सही तरीके से कर सकते हैं? क्या कोई ऐसा तरीका है? क्या हम बदल सकते हैं? कुछ और बनने के लिए नहीं, अभी जैसे हम हैं हमें बदल कर कुछ और, कुछ दूसरा बनना है। ऐसा नहीं, क्योंकि वह तो फिर से बनना ही हो गया। आप पहले कुछ और थे और अभी कुछ और बन गए। आपको लगता है कि मुझे ऐसा बनना चाहिए था, अच्छा बनना चाहिए था, तो आप फिर से इसी जाल में फंस गए और यह कोई बदलाव नहीं है। आपको कुछ होना नहीं है, ना ही अच्छा ना ही बुरा। पता नहीं आपको यह बातें समझ आ रही है या नहीं। देखिए, अगर मैं लालची हूँ और मुझे दोस्तों के साथ मज़े मारने का लालच है, और अगर मैं दोस्तों से मिलना बंद कर दूँ और घर बैठकर कोई टीवी पर मनोरंजन देख लूँ, तो मज़े मारने का लालच तो बना ही है, सिर्फ चीज़ें बदल गई, लालच बना ही है। तो इसलिए किसी चीज़ को बदलना और किसी चीज़ को ख़त्म करना, इसके अंतर को समझना पड़ेगा। क्या आप मेरे साथ साथ चल रहे हैं?
भले ही धीरे से चलिए या ज़ोर से चलिए, मगर मेरे साथ साथ चलिए। बोलने वाला और आप दोनों दोस्त हैं, दोनों साथ साथ चल रहे हैं, दोनों को जिम्मेदारी लेनी है। किसी एक चीज़ को दूसरे में तब्दील करना और किसी चीज़ का अंत करना, इसे समझना बहुत ज़रूरी है। उदाहरण के लिए, अगर आप शराबी हैं तो शराब पीना बंद करके सिगरेट पीना शुरू ना करें या शराब की जगह कोई दूसरा नशा शुरू ना करें। अगर आप लालची है, हिंसक है तो इनका अंत करें, कुछ और बनने की कोशिश ना करें। हम इसके गहराई में जाएंगे जब हम मृत्यु पर बात करेंगे। अमेरिकन लोग मृत्यु से, मौत से बहुत डरते हैं। क्या आपको कोई परेशानी तो नहीं अगर मैं मृत्यु पर बात करूं? हम्म। क्या आपको पता है लोगों ने किताबें लिख रखी है कि खुशी खुशी कैसे मरते हैं। वो लोगों को आसानी से मरने में मदद करते हैं। यह समझना बहुत ज़रूरी है कि किसी चीज़ का अंत कैसे हो। हम अक्सर कोई एक चीज़ को छोड़कर उसकी जगह दूसरा कुछ शुरू कर देते हैं, कोई दूसरी वस्तु, कोई दूसरी चीज़ पकड़ लेते हैं, जिससे वृत्तियाँ बनी ही रहती है, सिर्फ चीज़ें बदल जाती है। क्या आपने कभी मौत पर गौर किया है? मौत भी एक अंत है। हम इसके गहराई में बाद में जाएंगे। हमें समझना होगा कि बचपन से ही हमारी ट्रेनिंग की गई है, कि बचपन से ही हमें समस्या को सुलझाने के लिए ट्रेन किया गया है। जैसे पढ़ना एक समस्या है जो पढ़ना सीखकर हम सुलझा लेते हैं, और जैसे बच्चा बड़ा होता है फिर उसे बड़े-बड़े गणित सुलझाने को दिए जाते हैं, वह भी एक समस्या ही है जिसे सुलझाना वह सीखता है, और फिर यह और और गहरा होते जाता है। तो वास्तविकता में हमारे मस्तिष्क को बचपन से ही समस्या सुलझाने की एक मशीन बनाई जाती है। हमारा दिमाग समस्याओं को सुलझाने के लिए बचपन से ही ट्रेन किया जाता है, कंडीशन किया जाता है।
तो पूरी ज़िंदगी हम समस्या सुलझाने में ही लग जाते हैं, क्योंकि हमारा मस्तिष्क बचपन से ही इसके लिए ट्रेन किया गया है। तो कोई समस्या को अगर सुलझाना है तो मस्तिष्क स्वतंत्र होना चाहिए, दूसरे चीज़ों से मुक्त होना चाहिए, स्वयं समस्या से मुक्त होना चाहिए, तभी तो वह समस्या सुलझाने के काबिल रहेगा। अगर मस्तिष्क अपने आप में समस्याओं से भरा पड़ा है तो वह समस्या कैसे सुलझा पाएगा? आप राजनीति में देखेंगे कि वह समस्याओं को सुलझाने के लिए कोई तरीका निकालते हैं, जिस तरीके से और दूसरी समस्याएं निकल आती है। आपने ज़रूर इसे देखा होगा। तो सबसे पहले तो हमें ढूंढना होगा कि क्यों हमारा मस्तिष्क, क्यों हम हमेशा समस्याओं को सुलझाने में लगे हैं। क्या हम इसे देखने के लिए मुक्त हैं या फिर हम खुद ही इसमें उलझे हैं? क्यों हमें समस्या है? हम सबके पास कोई ना कोई समस्या है और उन समस्याओं को सुलझाने के लिए हम बहुत बार एक्सपर्ट्स का सहारा लेते हैं, हम दूसरों की मदद लेते हैं। सोचिए, अगर आप जंगल में अकेले हो तो आप अपनी समस्या को कैसे सुलझाएंगे? मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि बचपन से हमें समस्याओं को सुलझाने की ट्रेनिंग दी गई है, तो हमारा मस्तिष्क समस्याओं को ढूंढने में लगा है और वह रुक नहीं रहा। वह एक समस्या से कई और समस्याएं बना लेता है। आशा करता हूँ कि आपको मेरा कहना समझ रहा है। तो क्या यह संभव है कि जिस मस्तिष्क से हमें समस्या सुलझाना है वह मस्तिष्क खुद समस्याओं में उलझा ना हो, जो खुद समस्या से मुक्त हो? क्या आप इसे समझ पा रहे हैं? तर्क है कि अभी आपको समस्या है और आपके पास वह मस्तिष्क है जो बचपन से समस्याओं को सुलझाने के लिए ट्रेन किया गया है, संस्कारित किया गया है। वह समस्याओं को ढूंढने में और सुलझाने में लगा है। तो अभी वर्तमान में जो समस्या है जो वास्तविक समस्या है वो कैसे सुलझेंगी, क्योंकि मस्तिष्क तो मुक्त ही नहीं है। और वकील और प्रोफेसर हमारी समस्याओं को और बढ़ा देते हैं और उन्हें इसके पैसे मिलते हैं। हम उन्हें हमारी समस्या बढ़ाने के पैसे देते हैं। वास्तविक समस्या सुलझाना अगर है तो ज़रूरी है कि आप उस समस्या को किस नज़रिए से देखते हैं। अगर उसे देखते ही आपका दिमाग समस्या को सुलझाने में तुरंत लग जाता है तो आपने उस समस्या को तो पूरी तरह देखा ही नहीं। आप अपनी समस्या को पूरी तरह तभी देख सकते हैं जब मस्तिष्क उस समस्या का समाधान ढूंढने में ना लगा हो, जब आपका मस्तिष्क पूरी तरह मुक्त हो, खाली हो। क्या आपको यह समझ पड़ रहा है? यह आसान है। देखिए, शब्दों में मत उलझिए। जो दिमाग समस्या सुलझाने में काबिल है वह खुद ही समस्या बन जाए तो उसे कौन सुलझाएगा? अगर आपको अपनी गर्लफ्रेंड या पत्नी से समस्या है तो मैं उस समस्या को कैसे देखता हूँ? क्या मैं समस्या को इस तरह देखता हूँ कि उसका निष्कर्ष निकाल पाऊँ, या फिर मेरे पास कोई उद्देश्य पहले से है? अगर आप ऐसे समस्या को देखेंगे तो आपकी ऊर्जा देखने में नहीं, निष्कर्ष निकालने में व्यर्थ होगी। जो ऊर्जा समस्या को देखने में लगनी चाहिए थी वो ऊर्जा समस्या का समाधान ढूंढने में व्यस्त है। ऐसे में वह समस्या जड़ से खत्म नहीं होगी, बनी ही रहेगी। तो क्या यह संभव है कि किसी दिशा के बिना हम समाज की, दुनिया की और हमारी खुद की, क्योंकि आप ही यह दुनिया है, आपसे ही यह समाज बनता है। आप कोई अलग व्यक्तित्व नहीं हैं। आपके भीतर से ही बाहरी जगत निर्मित होता है। यह दोनों एक ही चीज़ है। तो जब हम समस्या को ऐसे देखते हैं कि हमारी ऊर्जा निष्कर्ष निकालने में ना जा रही हो, तब निष्कर्ष निकालना ज़रूरी नहीं रहता, समस्या को पूरी तरह देखना महत्वपूर्ण बनता है। निष्कर्ष नहीं, समस्या ही अपने आप में महत्वपूर्ण बनती है। और ऐसा होते ही जब आप समस्या को पूरी तरह देखने में काबिल होते हो तो कोई समस्या बचती ही नहीं। चिंता मत कीजिए, अगर यह आपको समझा तो बहुत अच्छा, नहीं तो हम इसके गहराई में और जाएंगे। देखिए, हमारा मस्तिष्क सभी चीज़ों का केंद्र है। हमारे विचार, भावनाएं, प्रतिक्रियाएं सब वहीं से आते हैं। और वह मस्तिष्क बचपन से ट्रेन किया गया है, उसने चीज़ों को रट लिया है, सीख लिया है और उस हिसाब से ही वह चीज़ों को देखता है। चीज़ों को देखने का उसका खुद का एक दृष्टिकोण है जो चालीस हज़ार सालों की ट्रेनिंग से, ज्ञान से, कंडीशनिंग से बना है। उसे हिंदू, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, मनोवैज्ञानिक, वैज्ञानिक, फिलोसोफर, मनोचिकित्सक इत्यादि इत्यादि इन सब बातों से, अतीत के ज्ञान से वह बना है। और इन बातों के कारण उस मस्तिष्क को एक दृष्टिकोण प्राप्त हुआ है और उसी दृष्टिकोण से वह चीज़ों को, खुद को और बाहरी संसार को देखता है। जो दृष्टिकोण अपूर्ण है, पूर्ण नहीं है, जो चीज़ों को टुकड़ों में देखता है, छोटे-छोटे हिस्सों में देखता है और इस कारण समस्या को और बढ़ाते जाता है। जैसे पति-पत्नी के संबंधों में समस्या लाता है। तो ये मस्तिष्क जो चालीस पचास हज़ार सालों की यात्रा करके यहाँ पहुँचा है, जिसका अपना एक दृष्टिकोण है, जो अब तक की कंडीशनिंग से, ट्रेनिंग से, संस्कारबद्धता से बना है और चीज़ों को भागों में बांटकर देखता है, पूरी तरह नहीं देखता। यह मस्तिष्क ही आप है। यह दृष्टिकोण आपका ही है। यह मस्तिष्क और आप अलग-अलग नहीं हैं, यह एक ही बात है।
जो आप सोचते हैं, महसूस करते हैं, आपके विश्वास, आपकी मान्यताएं, आपकी खुशी, आपकी अंधश्रद्धा, आपकी यादें, आपका मज़ा इत्यादि इत्यादि, यह सब ही तो आप है। आपका चैतन्य, आपकी प्रतिक्रियाएं, ऐसा नहीं। चैतन्य, प्रतिक्रियाएं, यही आप हैं। आपको अपने होने का भ्रम होता है, वह भी इसका ही हिस्सा है। ज़रा खुद के तरफ नज़र डालिए, खुद के भीतर झांकिए, अपने आप को देखिए, आपको यह साफ-साफ दिखाई पड़ेगा। किसी दूसरे को इसके बारे में मत पूछिए। आपको खुद ही इसे देखना होगा और खुद से ही इसे समझना होगा। तो यही पचास हजार सालों की कंडीशनिंग आप है। और यह मस्तिष्क, यह चेतना केवल आपकी अकेले की नहीं है। यही मस्तिष्क, यही चेतना पूरी दुनिया की भी है। यानी कि आप और दुनिया एक ही चीज़ है, अलग-अलग नहीं। जिसे आप अपनी खुद की चेतना समझते हैं, वह चेतना पूरी दुनिया की एक ही है। हर इंसान की अलग-अलग नहीं है, वह एक ही है जो सबकी है, जिसे आप अपना समझते हैं। क्योंकि दुनिया का हर इंसान आपके जैसा ही है। उसके पास भी सुख है, दुख है, लालच है, विश्वास है, मान्यताएं हैं। तो जो आप सोचते हैं कि मैं हूँ, वह चेतना जो आप सोचते हैं कि मेरी है, वह आप, वह चेतना इस पूरी दुनिया की है और वह एक ही है। इसलिए आप ही दुनिया है। वैज्ञानिक इसे वैज्ञानिक दृष्टि से साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम उसमें नहीं जाएंगे, लेकिन जब विज्ञान इसे साबित कर पाएगा तब आप तुरंत इसे मान लेंगे, क्योंकि ऐसे ही हमें ट्रेन किया गया है। लेकिन हम कोई वैज्ञानिक नहीं हैं, हम साधारण लोग हैं और हमें खुद से ही इस जीवन को तलाशना है।
इस सुंदर धरती पर इंसान होने की इस अद्भुत घटना को खुद से ही देखना है। इंसान की मज़े पाने की लालच ने, स्वार्थ ने इंसान इंसान को अलग किया है। इसके कारण हमें भ्रम होता है कि हम अलग-अलग एक व्यक्ति हैं। और मैं आपसे कहता हूँ कि आप ही पूरी मानव जाति है, क्योंकि आपको कष्ट होता है, एक डर आपके भीतर है। आपके भीतर बहुत सारे अंधविश्वास, विश्वास, मान्यताएं हैं। अपने स्वार्थ के कारण या कहे अपने डर के कारण ईश्वर की निर्मित की है। आपने एक बनाया है, एशिया में हजारों भगवान हैं, शायद उधर ज़्यादा मज़ा होगा। तो जब आपको बोध होगा कि आप ही यह दुनिया है, तब आप किसी की हत्या नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप किसी की हत्या करते हो तो आप खुद की ही हत्या करते हो। आपके धर्मगुरु आपसे कहते हैं कि आपकी एक अलग आत्मा है, और मैं कहता हूँ कि यह एक ही आत्मा है जो सबकी है। तो क्या यह सारा झूठा दृष्टिकोण एक ही झटके में, यह सारा कन्फ्यूजन जड़ से ख़त्म हो सकता है, ताकि हम इस खूबसूरत धरती पर शांति से रह सकें। यह कितना सुंदर संसार है। सिर्फ आपके पास देखने का सही दृष्टिकोण, सही नज़रिया होना चाहिए। निसर्ग को, सृष्टि को इंसान नहीं बनाता। एक शेर विचारों से निर्मित नहीं होता, लेकिन सृष्टि को, निसर्ग को छोड़कर विचार ने पूरी दुनिया खड़ी की है। विचार ने ही हमें निर्मित किया है। विचार ही कारण है। बिना विचार और याददाश्त के जो अतीत के ज्ञान से बनते हैं, हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। हमें जानना होगा कि विचार क्या है, क्योंकि विचार से ही आज का अद्भुत तकनीकी जगत निर्मित हुआ है।
चांद पर जाना, मिसाइल्स, आधुनिक हथियार, कंप्यूटर, रेलवे, टेलीफोन, क्योंकि विचार से ही आज का अद्भुत तकनीकी जगत निर्मित हुआ है। चांद पर जाना, मिसाइल्स, आधुनिक हथियार, कंप्यूटर, रेलवे, टेलीफोन इत्यादि विचारों ने ही व्यवसाय को जन्म दिया है। विचारों ने ही दुनिया के चर्च, मंदिर, मस्जिद सब निर्मित किए हैं और इनमें चलने वाली विधियाँ, पूजा पाठ सब विचारों से ही निर्मित हुए हैं और विचार ने ही भगवान बनाया है। भगवान की कल्पना विचार द्वारा ही निर्मित हुई है। हमें विचार के स्वभाव को तलाशना है, क्योंकि जो कुछ भी हम करते हैं वह विचार से ही आता है। आप किसी से संबंध बनाते हो तो वह आप नहीं बनाते, वह विचारों द्वारा ही बनता है। आपको ख़त लिखना है या कार चलानी है तो इसके लिए विचार का होना ज़रूरी है, नहीं तो आप कार नहीं चला पाएंगे। विचार नहीं होगा तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। फिर चाहे आपको वैज्ञानिक बनना हो या कोई चंभार, विचार नहीं होगा तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। आपको जो भी करना हो तो पहले विचार उपस्थित है, तो हमें विचार की गतिविधियों को ध्यान में लाना होगा। क्यों विचार इतना आवश्यक बन गया है? और शायद यह विचार ही कारण है क्यों हम एक दूसरों को दुख देते हैं, एक दूसरों की जान लेते हैं। तो यह विचार असल में है क्या? जब आपसे पूछा जाता है कि आपका नाम क्या है तो आप तुरंत जवाब दे देते हो। क्यों? क्योंकि आपने इसे बहुत बार दोहराया है। अगर आपको कठिन सवाल पूछा जाए तो आप जवाब देने में थोड़ा वक्त लेंगे। इस वक्त में आप ढूंढेंगे, देखेंगे, जवाब पाने की कोशिश करेंगे, किताबों में ढूंढेंगे। सवाल और जवाब के बीच अंतर होगा। इस अंतराल में विचार तलाश कर रहा है।
और अगर आपसे बहुत कठिन प्रश्न किया जाए तो आप कहेंगे कि मैं नहीं जानता, मुझे नहीं पता। क्या आप कभी कहते हो कि मैं नहीं जानता? जब आप कहते हो कि मुझे नहीं पता, तब आप उत्तर बताया जाए इसके इंतज़ार में रहते। तो यह विचार के अलग-अलग स्तर है। शायद आपने पहले भी विचार क्या है सुना होगा, या तो मुझसे या किसी और से। तो कृपा करके उसे भूल जाइए। जो भी आपने विचार के बारे में पहले से सुन रखा है उसे भूल जाइए। यह मेरा आपसे अनुरोध है, विनती है। और ताज़े होकर, एकदम नए होकर देखिए कि विचार क्या है। वह चालाक हो सकता है, वह विचार ईमानदार हो सकता है, तर्कसंगत हो सकता है, पागल हो सकता है, लेकिन आखिरकार वह विचार ही है। एक व्यक्ति जो बहुत ज्ञानी है और एक व्यक्ति जिसे पढ़ना लिखना भी नहीं आता, वह अनपढ़ है, जो एक छोटे से गांव में रहता है, उसके भीतर भी विचार है। तो विचारों के अलग-अलग स्तर हैं। क्या यह साफ है? हमें साफ-साफ देखना होगा कि विचार क्या है, क्यों हमारा पूरा जीवन ही विचार पर निर्भर है। विचार तभी आ सकता है जब यादें हो। बिना यादों के आप विचार नहीं कर सकते, और यह यादें मस्तिष्क में जमा होती रहती है, और यादें ज्ञान से बनती है, जानकारी से बनती है, और ज्ञान आता है जब अनुभव हो। लेकिन अनुभव हमेशा मर्यादित है, सीमित है। इसलिए ज्ञान चाहे कितना भी बढ़ जाए वह सीमित ही रहेगा, चाहे भविष्य में हो या अभी वर्तमान में हो, वह सीमित ही होता है। हाँ, ये सच है। वैज्ञानिक ज्ञान बढ़ाते ही जा रहे हैं जो पहले से ही उन्हें पता है। ज्ञान हमेशा सीमित ही रहेगा और इसलिए विचार और यादें भी सीमित है, यानी कि विचार सीमित है। और इसी कारण जो क्रिया विचार से निकलती है वह भी हमेशा सीमित ही होगी।
और जो भी सीमित होता है वह संघर्ष निर्मित करता है, विरोध लाता है। आप दिन भर सोचते हो, लेकिन आपका विचार सीमित है और इस सोच के साथ, विचार के साथ आप जो भी कार्य करते हो वह भी सीमित ही होता है। इसलिए आपका करना अधूरा होता है, सीमित होता है और इसीलिए उसमें समस्याएं बनती है। और इसलिए हर चीज़ में विरोधाभास है, समस्याएं हैं, क्योंकि यह दुनिया विचारों से निर्मित हुई है। आपकी शिक्षा, आपके संबंध, आपकी अर्थव्यवस्था, तकनीकी विकास इत्यादि इत्यादि सब विचारों से ही निर्मित हुए हैं। विचार ने ही इंसान इंसान में दूरी बनाई है। क्रिश्चियन लोगों की दुनिया अलग है, हिंदू लोगों की दुनिया अलग है, मुसलमानों की दुनिया अलग है और सबके पास अपने अपने अलग भगवान हैं। क्या आप इस बेवकूफ़ी को देख पा रहे हो जो विचारों से निर्मित हुई है? ये कैसी नासमझी है और इसके कारण इंसानों इंसानों में विरोध है, हिंसा है। आप में और इराक में युद्ध क्यों चल रहा है? क्योंकि आपकी मान्यताओं ने आपके बीच विभाजन लाया है और इस सब के जड़ में विचार ही है। विचार सीमित है, इसलिए जो भी विचारों द्वारा निर्मित हुआ है वह कभी पवित्र नहीं हो सकता, वह भगवान नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें खामियां हैं। क्या आप इसे अपने भीतर सत्य देख पा रहे हैं? क्या यह सच साबित हो रहा है? या फिर बस इसे सुन के घर जाके आपकी रोज़ की ज़िंदगी में आप व्यस्त हो जाएंगे, उलझ जाएंगे, या फिर यह जिम्मेदारी खुद पर लोगे? जब आपके कान पर सत्य पड़ता है, जब आप वास्तविकता को महसूस करते हो, सत्य को देखते हो और आप उसे समझकर भी अनदेखा करते हो, तब वह आपके भीतर जहर का काम करता है। तब चीज़ें पहले से बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है।
तो इसे अनदेखा मत कीजिए। खुद पर जिम्मेदारी लीजिए। एक इंसान होने के नाते अगर आप नहीं लेंगे तो जिम्मेदारी कौन लेगा? तो विचारों का बहुत महत्व है। विचार के बिना आप यहाँ आ भी नहीं सकते थे और यहाँ से घर भी नहीं जा सकते। लेकिन विचार की सही जगह होना आवश्यक है। हाँ, व्यवसाय में, तकनीकी जगत में विचार हो सकता है, आपको विचार की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन क्या मानसिक जगत में भी आपको विचार की ज़रूरत पड़ती है? क्या हमारे संबंधों में, संबंध जो आपका आपके परिवार के साथ है, संबंध जो समाज के साथ है, क्या इसमें विचार की आवश्यकता है? अगर हमारे संबंधों में विचार है या हमारा संबंध विचारों द्वारा निर्मित हुआ है तो फिर वह सीमित ही है और उसमें विभाजन है, हिंसा है, स्वार्थ है। चाहे पति पत्नी एक दूसरों को कितना भी पसंद करे, मैं पसंद शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ, प्यार शब्द का इस्तेमाल मैं नहीं करना चाहता। तो जब तक संबंध विचारों द्वारा चल रहा है तब तक चाहे आप एक दूसरों को कितना भी पसंद करें, आपके बीच विभाजन बना ही रहेगा। इसके आगे की बात हम किसी और समय करेंगे।